हेलो फ्रेंड्स, अभी हम करेंगे chapter 1 super sense part 3। उससे पहले आपने पार्ट 1 और पार्ट 2 अच्छे से समझा है ना? नहीं समझा है तो फिर से पार्ट 1 और पार्ट 2 का वीडियो आप देखें और चैप्टर को अच्छे से समझ लें, तभी आपको आगे का चैप्टर पढ़ने में मज़ा आएगा। Now page 11, sloth. It looks like a bear but is not. यह भालू जैसा लगता है मगर यह भालू नहीं है। It is a sloth. यह स्लॉथ है। It spends almost 17 hours a day sleeping while hanging upside down on a tree branch. यह दिन में 17 घंटे एक पेड़ की टहनी पर उल्टा लटक कर सोते हुए बिताता है, है ना। The sloth eats the leaves of the same tree on which it lives. और वह उसी पेड़ की पत्तियों को खाता है जिस पर वह रहता है। It hardly need anything else. उसे शायद ही किसी और चीज़ की ज़रूरत हो। जो पेड़ उसके पास है जिस पर वो रहता है, बस वो ही पत्तियां वो खाता है और 24 आवर्स में से 17 आवर्स है ना वो सोता रहता है। When it has eaten enough leaves from that tree, it moves to the nearby tree. जब वह उस पेड़ के पर्याप्त पत्ते खा लेता है तो वह पास के पेड़ पर चला जाता है। Sloth live for about 40 years and in that time they move around only 8 trees. Sloth लगभग 40 साल तक जीवित रहता है और उस समय में वो केवल 8 पेड़ों के आसपास ही घूमते हैं। उनके 40 इयर्स का जो उनकी लाइफ है उसमें उनको 8 पेड़ जो होते हैं बस उनके आसपास घूम के उन्हीं के ही पत्ते वो खाते हैं। जब एक पेड़ के पत्ते लगभग ख़त्म हो जाते हैं ना, तब वो अपना ट्री चेंज करता है, दूसरे पेड़ पे जाता है। Once a week it comes down from the tree to relieve itself. सप्ताह में एक बार वो अपने को रिलीव करने के लिए पेड़ से उतरता है। रिलीव माना क्या होता है? फ्रेश होना, यूरिन पॉटी इनके लिए जाना।
अब time for which sloth is awake. यहाँ पे हमें क्लॉक बनाई हुई है, तो अब पहले हम इस टाइम क्लॉक को समझ लेते हैं कि ये क्या शो कर रही है ना। तो आप इसको ध्यान से देखें, इसमें 24 आवर्स शो हो रहे हैं। एवरी पार्ट शो 2 आवर्स। इसका जो एक पार्ट है, वन पार्ट 2 आवर्स को, यानी 2 घंटे को शो कर रहा है, 2 घंटे का टाइम बता रहा है। और यदि हम इसको 4 पार्ट में देखें इस क्लॉक को, तो ये सिक्स सिक्स आवर्स का टाइम शो कर रहा है। जैसे 6 आवर्स, फिर 12 आवर्स, फिर 18 आवर्स एंड 24 आवर्स। तो इस तरह से ये एक क्लॉक है। इसको आप समझ गए तो आपको आगे बहुत इजी रहेगा चैप्टर को समझना, है ना। Time for which sloth is awake, कितनी देर तक स्लॉथ जागता है, है ना। तो अब आप देखो इस क्लॉक में ओनली जो ये 1/4 पार्ट है इस टाइम पे वो जाग रहा है। उसके अलावा हम देखें ये जो इसके 3 पार्ट्स है ना, 6, 12, 18, यहाँ तक तो वो उसका स्लीपिंग टाइम है। वो जाग कब तक रहा है? इस 1 पार्ट में, यानी 6 आवर्स वो जाग रहा है, है ना, 24 आवर्स में से, और बाकी का टाइम वो सोता रहता है। स्लॉथ का हिंदी मतलब क्या होता है? आलस। तो आई थिंक स्लॉथ नाम जो रखा है वो इसीलिए इस एनिमल को स्लॉथ बोला गया है कि ये इतना ज़्यादा सोता रहता है आलसियों की तरह। If you were to show a sloth's daily routine, sleeping and waking in a 24-hour clock, this is what the clock would look like. यदि आप 24 घंटे की घड़ी में स्लॉथ की दिनचर्या को दिखाएं तो घड़ी ऐसे दिखेगी। अभी देखा ना हमने पूरा इस घड़ी में, इस क्लॉक में किस टाइप से दिख रहा है। Now how will you show the clock for a house lizards in winters? अब सर्दियों में जो छिपकली की घड़ी है उसको हम कैसे दिखाएंगे? विंटर में हमारे घर में नहीं नज़र आती ना लिजर्ड, गायब हो जाती है। और जब समर सीज़न आता है, गर्मी आती है, तो हम देखते हैं यहाँ वहाँ से लिजर्ड आ रही है, है ना। और विंटर में हमको कहीं भी लिजर्ड नज़र नहीं आती है। तो उस टाइम पीरियड में क्या होता है, विंटर्स में वो बिल्कुल गहरी नींद में चली जाती है, डीप स्लीपिंग ना। तो उसकी क्लॉक देखो पूरा ट्वेंटी ट्वेंटी फोर आवर्स क्या शो कर रहा है, उसका 24 आवर्स वो स्लीपिंग टाइम शो कर रहा है, पूरा सोती ही रहती है वो विंटर में ना। Given here is the sleeping time of some animals. Below each picture, write for how many hours a day that animals sleeps.
अब यहाँ कुछ जानवरों के सोने का समय दिया है। प्रत्येक चित्र के नीचे लिखो कि जानवर कितने घंटे सोता है। अभी हमने टाइम क्लॉक को समझा ना कि वन पार्ट टू आवर्स को शो कर रहा है। तो काउ का हम देखें वन और टू, टू पार्ट्स है उसका स्लीपिंग टाइम, मतलब फोर आवर्स वो सोती है, है ना। पाइथन का हम देखें तो पाइथन का सिक्स, ट्वेल्व एंड एटीन, मतलब एटीन आवर्स उसका स्लीपिंग टाइम है, इतना ज़्यादा वो सोता ही रहता है। जिराफ देखें, ओहो जिराफ तो बहुत एक्टिव है, ओनली टू आवर्स वो सोता है। और कैट को हम देखें, कैट भी बहुत आलसी है, मतलब इसका मतलब ट्वेल्व आवर्स वो सोती है। क्लॉक समझ में आ गई आप लोगों को? When you see different animals, do you have any questions about them? जब आप विभिन्न जानवरों को सोते हुए देखते हैं तो क्या आपके पास उनके बारे में कोई प्रश्न है? Make a list of ten such questions. ऐसे दस प्रश्नों की सूची बनाइए। अब आप ऐसे टेन क्वेश्चंस अपने आप बनाइए। आता है ना दिमाग में कि ये जानवर कैसे रहते हैं, क्या करते हैं, क्या खाते हैं, कैसे आपस में एक दूसरे से बात करते हैं, तो ये सारे क्वेश्चंस हमारे माइंड में आते हैं। तो आप उसके लिए अपनी एक लिस्ट रेडी करें। पेज ट्वेल्व पे अब देखते हैं, a tiger can see six time better at night than most of us humans. एक बाघ रात में अधिकतर मनुष्यों की तुलना में छः गुना ज़्यादा देख सकता है, है ना। इसका सुपर सेंस हुआ, हम मनुष्यों से भी ज़्यादा जो इनकी देखने की शक्ति है एनिमल्स की वो ज़्यादा है। The tiger's whiskers are very sensitive and can sense the movements और वाइब्रेशंस इन एयर। बाघ की मूछें बहुत संवेदनशील होती है, मतलब बहुत सेंसिटिव होती है। उनकी उसकी मूछों में भी एक वाइब्रेशन सा हो जाता है और हवा में हलचल या कंपन कुछ होता है तो वो महसूस कर सकती है। हमारी स्किन महसूस कर लेती है ना बहुत कुछ, या हम इतना ज़्यादा सेंसेशन तो हम भी नहीं महसूस करते, पर कुछ ज़मीन हमारे को, हम लाइट नहीं आ रही है मान लो, और हमने पैरों में चप्पल पहनी तो हमें पता चल जाता है ना कि अरे ये चप्पल तो मेरी नहीं है, ये बड़ी है, ये छोटी है, तो हमारे पैर भी उस चीज़ को महसूस कर लेते हैं। मतलब सेंस हमारी बॉडी में भी है, बट एनिमल्स के सेंस वास्तव में सुपर सेंस है, जो वो बाघ को अंधेरे में भी चलने और शिकार ढूँढने में मदद करते हैं। उनके जो सुपर सेंस है, they help the tiger move in the dark and find its prey. मतलब अंधेरे में भी वो अपने प्रे को, शिकार को ढूंढ लेते हैं इस सुपर सेंस की हेल्प से। A tiger's sense of hearing is so sharp that it can make out the difference between the rustling of leaves and the sound of an animal moving on the grass. बाघ की सुनने की जो क्षमता है, उसका जो हियरिंग पावर है, इतना तेज है कि वो पत्तों की सरसराहट और घास पर किसी जानवर के हिलने डुलने की आवाज़ में डिफरेंस कर लेता है। उसको पता चल जाता है कि ये जो सरसराहट है वो लीव्स की वजह से है, पत्तों की वजह से है, और ये जानवरों की वजह से है। The ears of the tiger can move in different directions and this helps to catch the sounds from all around. बाघ के जो कान है वो अलग-अलग दिशाओं में घूम सकते हैं और इससे चारों ओर से आने वाली जो आवाज़ है वो उसको कैच कर लेता है। उसको पता चल जाता है कि ये आवाज़ किस टाइप की है, कहाँ से आ रही है। उसको उसकी वजह से उसके कान जो मूव करते हैं उसकी वजह से आवाज़ को कैच करने में हेल्प मिलती है कि आवाज़ कहाँ से आ रही है। Tiger make different purpose like when it is angry और to call out to a tigress. बाघ अलग-अलग पर्पस पे अलग-अलग तरह की आवाज़ निकलता है। जैसे उसको गुस्सा आएगा तो वो अलग तरह की आवाज़ निकालेगा, और अगर उसको अपनी टाइग्रेस को, यानी जो उसकी मादा टाइगर होती है, बाघिन होती है, उसको अगर उसको आवाज़ लगानी है तो वो अलग तरह से आवाज़ निकालेगा। It can also roar और स्नर्ल। वो दहाड़ता भी और खर्राटे भी ले सकता है। Its roar can be heard up to 3 kilometres away. उसके जो दहाड़ने की आवाज़ है वो कहाँ तक आती है? 3 किलोमीटर्स तक उसकी रोयरिंग की आवाज़ आती है। Each, each tiger has its own area which may covers several kilometres. प्रत्येक बाघ का अपना एरिया होता है जो बहुत दूर तक, कई किलोमीटर तक फैला हुआ होता है। उसकी उतनी दूरी तक उस अकेले टाइगर का एरिया होता है, उसमें वो कोई और टाइगर नहीं आ सकता, बस वो और उसकी फैमिली रहती है।
Tiger mark their area with their urine. जैसे हमने डॉग के बारे में पहले पढ़ा था ना, डॉग भी अपना एरिया अपने यूरिन से मार्क कर देते हैं। उस एरिया में उनको किसी और डॉग के यूरिन की स्मेल आए तो वो समझ जाते हैं कि यहाँ कोई और डॉग है, तो वो उसको भगा देते हैं। ऐसे ये भी अपने एरिया को अपने टॉयलेट से मार्क कर देते हैं। A tiger can at once come to know if there is another tiger in its area by the smell of urine. एक बाघ को यूरिन की स्मेल से पता चल जाता है कि उसके एरिया में कोई दूसरा बाघ है या नहीं। A tiger will avoid going into another tiger's area. एक बाघ दूसरे बाघ के एरिया में नहीं जाता है, अवॉइड करता है। Next, the tiger is one of the most alert animals. बाघ सबसे ज़्यादा अलर्ट रहने वाला, सतर्क रहने वाला जानवर है। And yet today tigers are in danger. और फिर भी आज बाघ खतरे में है। हमने कई बार प्रोजेक्ट बनाए ना, सेव टाइगर्स, टाइगर्स की जो प्रजाति है वो अब ख़त्म होती जा रही है। तो हमारे लिए ये भी एक अच्छी बात नहीं है कि इतना मतलब अलर्ट रहने वाला एनिमल उसको अब खतरा है। What do you think are some of the danger to tiger in the jungle? आप क्या सोचते हो बाघ के लिए जंगल में किस प्रकार का खतरा है, कौन सा डेंजर है? Can human being also be a threat to animals? How? क्या इंसान भी जानवरों के लिए खतरा हो सकता है? कैसे? थ्रेट माना खतरा एक तरह से उनके लिए। Do you know that today many animals are killed and their parts are sold? क्या आप जानते हैं कि आजकल कई जानवर मारे जाते हैं और उनके बॉडी पार्ट्स बेच दिए जाते हैं? Elephants are killed for their tusks, rhinoceros for its horn, tigers, crocodile and snakes for their skins. जो हाथी है वो अपने दांत के लिए मारे जाते हैं, एलिफेंट अपने टीथ के लिए, और जो राइनोसोर्स है, गेंडा है, वो अपने हॉर्न यानी सींग के लिए, और बाघ, मगरमच्छ और सांप, टाइगर, क्रोकोडाइल और स्नैक ये अपने स्किन के लिए, खाल के लिए मारे जाते हैं।
Musk deer are killed just to make a little scent from its musk. जो कस्तूरी मृग होते हैं उनकी थोड़ी सी कस्तूरी की महक, खुशबू बनाने के लिए उनको मार दिया जाता है। जो कस्तूरी होती है ना वो बहुत कॉस्टली होती है, केसर जैसे होता है उससे भी बहुत ज़्यादा महंगी कस्तूरी होती है और उसे वो बहुत कॉस्टली बेचते हैं और उसके लिए वो एक मासूम जानवर को मार देते हैं। People who kill animals are called hunters and poachers. जो लोग जानवरों को मान मारते हैं उन्हें शिकारी कहते हैं। पोचर्स माना भी शिकारी होता है, पर ये इस तरह के होते हैं जो मतलब चोरी छिपे तस्करी करते हैं ना जानवरों के पार्ट्स की, they are poachers. The number of tigers and many other animals in our country is reducing. हमारे देश में बहुत ज़्यादा संख्या में टाइगर कम होते जा रहे हैं, रिड्यूसिंग माना कम होते जा रहे हैं। There is a danger that some of them will soon disappear. ये खतरे की बात है क्योंकि इनमें से कुछ तो अब गायब ही हो जाएंगे, दिखेंगे ही नहीं हमें। To protect the animals our government has made some forests as protected area. इनकी सेफ्टी के लिए हमारी गवर्नमेंट ने, हमारी सरकार ने कुछ जंगलों को संरक्षित स्थान घोषित किया है। मतलब उन जगह पे आप नहीं जा सकते हैं without permission. Some of them are the Jim Corbett National Park in Uttarakhand and Ghana in Bharatpur district of Rajasthan. In these areas, nobody can hunt animals or destroy the jungle. उनमें से कुछ एक जो जिम हमारे नेशनल पार्क हैं वो हैं उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, राजस्थान के भरतपुर ज़िले में घाना। इन क्षेत्रों में न तो कोई जानवरों का शिकार कर सकता है और ना ही जंगल को नष्ट कर सकता है। फाइंड आउट, मालूम करना, पता लगाएं। Where are other such national parks in India? Bharat में ऐसे अन्य राष्ट्रीय उद्यान कहाँ कहाँ हैं? नीचे लिस्ट दी हुई है। Ranthambore national park, Kaziranga national park, Indravati national park, Gir wildlife sanctuary, Sariska tiger national park, Jim Corbett national park, Bandipur sanctuary, Sundarbans national park, Valmiki national park. और भी बहुत से नाम आपको गूगल पे आप सर्च करेंगे तो मिल जाएंगे। मैंने मेन जो अपने हैं नेशनल पार्क उनके आपको नाम बताए हैं। Collect information on their on these and write a report. इन पर आप एक जानकारी लिखें और एक रिपोर्ट बनाएं। What we have learned, हमने क्या सीखा। Have you noticed that sometimes singers put their hand on their ear when they sing? आपने ध्यान दिया होगा कि जब गायक, सिंगर जो होते हैं, गायक जो होते हैं, वो गाना गाते वक्त अपना एक हाथ ऐसे कान पे रख के और फिर गाते हैं। Why do you think they may be doing this? आपको क्या लगता है वे ऐसा क्यों करते हैं? वो ऐसा इसलिए करते हैं जिससे उनका जो चारों तरफ से जो आवाज़ आ रही है वो ना कि वो उनका पूरा कंसंट्रेशन अपने गाने पे रहे, इसलिए वो ऐसा करते हैं। Give examples of animals that may have a very strong sense of sight, hearing और स्मेल. ऐसे जानवरों के उदाहरण दीजिए जिनकी देखने, सुनने या सूंघने की क्षमता बहुत तेज होती है। सेंस ऑफ साइट किसका तेज होता है? ईगल और vulture. Sense of hearing tiger, elephants, इनको एकदम शार्पली आवाज़ सुनाई देती है। धीरे से पत्तों की आवाज़ तक भी टाइगर को पता चल जाती है कि पत्ते हिल रहे हैं या कोई जानवर हिल डुल रहा है, इतना उसको पता चलता है। डॉग, टाइगर, लॉयन, इनकी स्मेल पावर जो होती है, सेंस ऑफ स्मेल इनका तेज होता है। I hope chapter आपको बहुत अच्छे से समझ में आया है। अब आप वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें और channel ko subscribe करें। Thank you.